Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं annu chhabra. आज मैं आपको दिखाने वाली हूं VEG manchurian और फ्राइड राइस की रेसिपी। अगर आपको भी इंडो चाइनीज़ खाना बहुत पसंद है तो ये रेसिपी I am sure आपको बहुत ही अच्छी लगने वाली है। अगर ये रेसिपी अच्छी लगे तो गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल बटन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आप आने वाले वीडियोस को मिस नहीं कर पाएँ। सो गाइस स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। सो गाइस सबसे पहले मैं मंचूरियन बॉल्स बनाऊंगी। मैं यहाँ पर वेजिटेबल्स यूज़ कर रही हूँ। मैंने कैबेज लिया है, कैरेट है, कैप्सिकम है और वाइट अनियन का मैंने वाइट पार्ट लिया है और ग्रीन पार्ट को अलग कर दिया है। इन सभी वेजिटेबल्स को मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है। आप चाहें तो ग्रेट भी कर सकते हैं। ये अप्रॉक्सीमेट 1 से 1.5 कप वेजिटेबल्स हैं। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ginger garlic paste, 1 teaspoon salt और 1 टीस्पून black pepper. आप चाहें तो जिंजर गार्लिक पेस्ट को स्किप भी कर सकते हैं और सिर्फ गार्लिक यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो कुछ भी यूज़ मत कीजिए। ये मैंने ग्रीन चिलीज़ का पेस्ट बना के रखा हुआ है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो इसलिए मैंने ज़्यादा ऐड नहीं किया है। आप चाहें तो यहाँ पर ग्रीन चिलीज़ चॉप करके भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें कॉर्नफ्लावर और मैदा ऐड कर रही हूँ। इन दोनों की रेशो मैं 2:1 रखूँगी। मीन्स अगर मैं 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ तो 1 चम्मच मैं मैदा ऐड करूँगी। इसकी मैं एग्जैक्ट क्वांटिटी इसलिए नहीं बता रही हूँ क्योंकि सभी वेजिटेबल्स में पानी की क्वांटिटी डिफरेंट होती है, तो आप धीरे धीरे ग्रेजुअली इसमें ऐड कीजिएगा। सबसे पहले मैंने इसमें 3 चम्मच कॉर्नफ्लावर डाला है और 2 चम्मच मैदा डाला है। अब मैं इसे जेंटली मिक्स कर रही हूँ एंड you can see कि जब मैं बैटर अपने हाथ में उठाती हूँ तो ये टूट रहा है, ये बाइंड नहीं हो रहा है। हमें ऐसी कंसिस्टेंसी नहीं चाहिए। तो अब मैं यहाँ पर फिर से 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर और 1 चम्मच मैदा ऐड कर रही हूँ एंड you can see कि अब ये बैटर बिल्कुल परफेक्टली बाइंड हो रहा है। इसे मैं अपने हाथ से अच्छे से मिक्स करूँगी। बहुत ज़्यादा स्क्वीज़ नहीं करना है हमें वेजिटेबल्स को, नहीं तो वो एक्सेस वाटर छोड़ेंगी और इसमें हमें और मैदा और कॉर्नफ्लावर ऐड करना पड़ेगा। बहुत ही जेंटली मैं इसे मिक्स दूंगी। अब इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1 टेबलस्पून butter. ये रूम टेम्परेचर पर था और ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है गाइस, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इससे आपके मंचूरियन बॉल्स अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे और बाहर से क्रिस्पी बनेंगे और टेस्ट भी बहुत ही औसम आएगा। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे मैं हल्का सा मिक्स करूंगी और उसके बाद अपनी सारी मंचूरियन बॉल्स बना लूँगी। आज मैं मीडियम साइज़ की बॉल्स ही बना रही हूँ। You can see कि ये कितना परफेक्टली बाइंड हो गया है।
अब मैं इसी तरीके से अपने सारे बॉल्स बना लूँगी। तो मेरे मंचूरियन बॉल्स फ्राई करने के लिए रेडी हैं। जब तक मैं बॉल्स को फ्राई करूँगी, साथ ही में मैं अपने राइस को भी बॉईल कर लूँगी। ये 1.5 कप चावल हैं, बासमती राइस हैं। इन्हें मैंने आधा घंटा पहले भिगो कर रख दिया था। इन्हें मैं खुले पानी में बॉईल कर लूँगी। और फ्राइड राइस के लिए भी मैंने कुछ यहाँ पर वेजिटेबल्स चॉप करके रखी हैं। बीन्स है, गार्लिक है, अनियन है, कैप्सिकम है और कैरेट्स हैं। मुझे फ्राइड राइस में बहुत सारी वेजिटेबल्स पसंद हैं। आपको जो वेजिटेबल्स अच्छे लगते हैं आप वो ऐड कर सकते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर कढ़ाई में ऑयल गरम होने के लिए रख दिया है। इसे मैं मीडियम फ्लेम पर ही गरम करूँगी। बहुत ज़्यादा हमें इस तेल को गरम नहीं करना है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा तेज़ आंच पर इसे फ्राई करेंगे तो ये बाहर से बहुत जल्दी ब्राउन हो जाएंगे, बट अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बैटर डालकर ट्राई किया है। You can see कि ये बहुत जल्दी ब्राउन नहीं हो रहा है। ये मीडियम हॉट ऑयल है। इसमें मैं धीरे धीरे अपने बॉल्स ऐड कर दूँगी। मेक श्योर कि आप यहाँ पर बहुत ज़्यादा बॉल्स ऐड नहीं करें। मेरी ये कढ़ाई काफ़ी खुली है, बड़ी है, इसलिए मैंने यहाँ पर 7-8 बॉल्स ऐड कर दी हैं। बट आप ये मेक श्योर करें कि ये बॉल्स आपस में टच नहीं होने चाहिए। ये बहुत ही सॉफ्ट और डेलिकेट होते हैं। कम से कम 1-1.5 मिनट तक हमें इसे इसी तरह से फ्राई होने देना है, हमें इसे छेड़ना नहीं है, क्योंकि अगर एक भी बॉल इसमें से फट गई तो सारा घी वेस्ट हो जाएगा और बाकी की बॉल्स भी फटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। Now you can see 1-1.5 minute बाद ये काफ़ी सेटल डाउन हो गए हैं। एक तरफ से अच्छे से पक गए हैं। इनकी आउटर लेयर थोड़ी सी पक गई है, इसलिए मैं इनको इजीली स्टर कर पा रही हूँ। इसे मैं 1-1.5 मिनट या शायद 2 मिनट तक थोड़ा और पकाऊंगी। मैं इन्हें आज डबल फ्राई करने वाली हूँ। अगर आप चाहें तो आप इसी स्टेप पर थोड़ा इन्हें और फ्राई कर लें और उसके बाद इन्हें निकाल कर आप इसको रेडी कर सकते हैं। बट मैं आज इन्हें डबल फ्राई करूँगी। मार्केट में भी जो मंचूरियन हम लेकर आते हैं वो डबल फ्राई ही करते हैं, उससे टेस्ट थोड़ा एनहेंस हो जाता है। तो मैं यहाँ पर अभी इन्हें इस तरीके से निकाल रही हूँ। You can see कि ये बिल्कुल लाइट ब्राउन कलर के हैं। अंदर से ये पक गए हैं, बट आउटर लेयर इसकी थोड़ी और क्रिस्पी हो जाएगी तो ये और अच्छे लगेंगे। तो अब मैं अपना फटाफट से सेकंड बैच भी फ्राई कर लूँगी। सबसे पहले मैं ऑयल को चेक कर रही हूँ, क्योंकि यूजुअली हम सभी ये मिस्टेक करते हैं, सेकंड बैच को बस एज it is डाल देते हैं, बट हमें हमेशा पहले ऑयल का टेम्परेचर चेक करना चाहिए।
अब इन बॉल्स को दोबारा फ्राई करते समय you make sure कि आपका ऑयल बहुत ही तेज़ गर्म होना चाहिए, इतना तेज़ कि उसमें से धुआं उठ रहा हो, क्योंकि ये फ्लैश फ्राई है और इसमें अगर आपने बिल्कुल कम आंच पर अगर इन्हें फ्राई कर दिया तो ये बहुत ज़्यादा ऑयल सोक कर लेंगे और इसका टेस्ट भी बिल्कुल बिगड़ जाएगा। इसलिए you make sure कि बहुत ही तेज़ गर्म होना चाहिए और इसे आप बस हाफ मिनट के लिए ही फ्राई करेंगे तो you can see कि इसमें कलर बिल्कुल चेंज होने लग गया है, ये डार्क ब्राउन हो गए हैं। बस मैं इन्हें इतना ही फ्राई करूँगी। Now you can see कि इनकी आउटर लेयर बिल्कुल क्रिस्प हो गई है और ये एकदम परफेक्ट मंचूरियन बॉल्स रेडी हैं। मीनवाइल मेरे राइस भी बॉईल हो रहे हैं, मैंने इसमें कोई सॉल्ट ऐड नहीं किया है। अब मैं चाइनीज़ कुकिंग के लिए अपनी आयरन कढ़ाई यूज़ करती हूँ। आप चाहें तो जो भी कढ़ाई आपके पास अवेलेबल है, नॉन स्टिक या एल्यूमिनियम, स्टील, मुझे लगता है कि आयरन कढ़ाई से वो मार्केट के वोक वाला थोड़ा फ्लेवर आ जाता है, इसलिए मैं आयरन कढ़ाई यूज़ करती हूँ। तो मैंने इसमें यहाँ पर 3 टेबलस्पून ऑयल डाला है। सबसे पहले मैं फ्राइड राइस रेडी करूँगी। आपका ऑयल बहुत ज़्यादा हॉट होना चाहिए क्योंकि जब स्टर फ्राई होती हैं वेजिटेबल्स बिल्कुल तेज़ आंच पर बहुत तेज़ गर्म ऑयल में, तो वो बहुत अच्छा फ्लेवर देती हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर गार्लिक ऐड कर रही हूँ। मैं बस इसे कुछ सेकंड तक ही फ्राई करूँगी क्योंकि हमें इसे ब्राउन नहीं करना है। अब मैं इसमें बाकी की सारी वेजिटेबल्स ऐड कर दूँगी। चाइनीज़ कुकिंग की एक मुझे बहुत ही ख़ास बात लगती है कि इसमें कुकिंग टाइम बहुत ही कम है। सिर्फ वेजेस को चॉप करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि इतनी सारी वेजिटेबल्स आप इसमें डालते हैं कि ये अपने आप में इतना हेल्दी हो जाता है। बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा है। आप टेस्ट टेस्ट में उन्हें जो मर्ज़ी वेजिटेबल्स खिला दीजिए, वो खुश होके खा जाएंगे। इन वेजिटेबल्स को बस मैं 2-3 मिनट तक ही स्टर फ्राई करूँगी। इन्हें हमें बिल्कुल पकाना नहीं है, एकदम गलाना भी नहीं है। इन्हें बस एक रॉनेस इनकी ख़त्म करनी है। और अब मैं इन्हें 3-4 मिनट पकाऊंगी और इसके बाद इसकी सीजनिंग करूंगी। सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूंगी 1 से 1.5 चम्मच तक सॉल्ट, क्योंकि मैंने अपने राइस में भी बिल्कुल ऐड नहीं किया था सॉल्ट, तो उसी हिसाब से मैं इसमें ऐड कर रही हूँ।
1 टीस्पून मैंने black pepper ऐड किया है। फ्राइड राइस बनाने का कोई ऐसा फिक्स रूल नहीं है गाइस, सभी अपने तरीके से बनाते हैं। आप चाहें तो इसमें चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं, सॉसेस भी ऐड कर सकते हैं, ग्रीन चिली सॉस भी ऐड कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पर वही ग्रीन चिली पेस्ट ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा डालूँगी क्योंकि बच्चों के लिए बना रही हूँ। आप चाहें तो चिलीज़ को चॉप करके भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छी लगती हैं फ्राइड राइस में। अब मैंने इसमें ऐड किया है 1 टीस्पून सोया सॉस, क्योंकि ये डार्क सोया सॉस है इसलिए मैं 1 चम्मच ही ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास लाइट सोया सॉस हो तो आप इसे 2 चम्मच भी ऐड कर सकते हैं। और अब मैं इसमें अपने राइस भी ऐड कर रही हूँ। आप मेक श्योर करें कि आपके राइस थोड़े से ठंडे हो जाएं। आप उन्हें एक बड़े बर्तन में, खुले बर्तन में थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख दें। मुझे इस वक्त शूट करना था इसलिए मैं यहाँ पर गर्म ही ऐड कर रही हूँ। बट अगर आप इन्हें ठंडा करके इसमें मिक्स करेंगे तो वो बहुत ही खिले खिले बनेंगे और टूटेंगे नहीं। तो ये ट्रिक आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं अब इन्हें बहुत ही हल्के हाथों से मिक्स कर रही हूँ क्योंकि ये काफ़ी गर्म है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी 2 टीस्पून विनेगर। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, मुझे अच्छा लगता है इसका फ्लेवर इसलिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और हमारे फ्राइड राइस बिल्कुल रेडी हैं। इन्हें मैं गार्निश करूँगी स्प्रिंग अनियन के ग्रीन पार्ट से। तो अब मैं फटाफट अपना मंचूरियन रेडी कर लूँगी। मैंने यहाँ पर 3 टेबलस्पून Garlic लिया है और 4 से 5 स्प्रिंग अनियन थे। आप मेक श्योर करें कि जब आपको इसे सर्व करना हो आप तभी मंचूरियन ग्रेवी रेडी करें, उस वक्त ये बिल्कुल बेस्ट टेस्ट देती है। तो मैं यहाँ पर सेम आयरन कढ़ाई ही यूज़ कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर 2 टेबलस्पून ऑयल यूज़ किया है। अब यहाँ मैंने एक गलती कर दी, मैंने बहुत तेज़ गर्म नहीं किया है ऑयल को, तो आप मत ये गलती करना। आप अच्छे से ऑयल को गर्म करना और उसके बाद ही इसमें Garlic ऐड करना। इसे अब मैं आधे मिनट तक पकाऊंगी क्योंकि ये ज़्यादा गर्म नहीं है अभी। और फिर इसमें स्प्रिंग अनियन ऐड कर दूंगी। आप चाहें तो यहाँ पर कैप्सिकम भी ऐड कर सकते हैं, कैरेट्स भी ऐड कर सकते हैं।
इसकी सीजनिंग के लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करूँगी। अभी बहुत ज़्यादा ऐड मत कीजिएगा क्योंकि सोया सॉस में और बाकी की सॉसेस में भी काफ़ी नमक होता है, तो हम बाद में चेक करके इसे ऐड कर सकते हैं। Half teaspoon black pepper add की है मैंने। ग्रीन चिलीज़ को आप स्लिट करके डालिए, चॉप करके डालिए, बहुत अच्छी लगेगी इसमें, बट बच्चों के लिए है तो मैं नहीं डाल रही हूँ। बस इन्हें एक हल्का सा मिक्स दूंगी, बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। You can see कि ये थोड़े ब्राउन होने लगे हैं, तो मैं फटाफट से इसमें ये स्टॉक ऐड कर रही हूँ। ये वेजिटेबल स्टॉक है। अगर आप मंचूरियन में बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट चाहते हैं तो मेक श्योर आप वेजिटेबल स्टॉक ही इसमें ऐड करें, इससे टेस्ट बिल्कुल नेक्स्ट लेवल हो जाता है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सोया सॉस। सोया सॉस की क्वांटिटी भी मैं एग्जैक्ट आपको नहीं बता रही हूँ, इसे आप अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं कि आप कितना डार्क चाहते हैं कलर को। मेरी ये डार्क सोया सॉस है इसलिए मैंने इसमें 2 टीस्पून पहले ऐड किए थे और उसके बाद मैं इसमें रेड चिली सॉस ऐड कर रही हूँ। ये भी मैंने थोड़ी सी ऐड की है, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं अगर आपको स्पाइसी पसंद है। और you can see कि ये बॉयल आ रहा है। इसी वक्त में हमें इसे सॉसेस को ऐड करना होता है ताकि ये अपने सारे मिक्सचर में अच्छे से फ्लेवर एनहेंस हो जाएं। अब मैं यहाँ पर टोमेटो केचप ऐड कर रही हूँ। ये बच्चों को बहुत अच्छी लगती है इसलिए मैं यहाँ पर इसे थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ करूँगी। आप यहाँ पर green chilli sauce definitely use कर सकते हैं। ग्रीन चिली पेस्ट जो मैंने पहले दिखाया था, बट मैं उसे बिल्कुल लास्ट में ऐड करती हूँ, थोड़ा सा बच्चों के लिए निकालने के बाद, क्योंकि उन्हें तीखा नहीं पसंद है। अब मैंने यहाँ पर टेस्ट को चेक करके थोड़ा सॉल्ट और ऐड किया है। अभी आप जो भी सीजनिंग ऐड करना चाहते हैं वो ऐड कर दीजिए। यहाँ पर टेस्ट करने के बाद इसमें एक अच्छा सा बॉयल आ गया है। अब मैं इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड करूँगी। मैंने 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर को 2-3 चम्मच पानी में मिक्स कर लिया है और मैं इसे धीरे धीरे ग्रेजुअली ऐड करूँगी। एकदम से बहुत ज़्यादा कॉर्नफ्लावर आप नहीं डालें, नहीं तो कई बार लम्स बन जाते हैं। तो मैं थोड़ा थोड़ा डालूँगी और मिक्स करती जाऊँगी। और कॉर्नफ्लावर ऐड करने के बाद हमें इसे 2-3 मिनट तक अच्छे से पकाना है। अब कभी-कभी ना कॉर्नफ्लावर ऐड करने के बाद कलर थोड़ा और लाइट हो जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ी सी सोया सॉस और ऐड की है। सो बेसिकली सोया सॉस आप बिल्कुल अपनी लाइकिंग के हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं।
अब मैं यहाँ पर अपनी मंचूरियन बॉल्स भी ऐड कर दूँगी। आप चाहें तो ग्रेवी को थोड़ा और थिक कर सकते हैं, बट क्योंकि ये थोड़ी सी ठंडी होने के बाद और थिक हो जाती है अपने आप, इसलिए मैंने इसे इसी तरह की रनी कंसिस्टेंसी में ही रखा है। और राइस के साथ हमें थोड़ी ग्रेवी ज़्यादा पसंद है। अब मैं इन बॉल्स के साथ इसे 1 मिनट तक और पकाऊंगी ताकि इन बॉल्स के अंदर तक सारे सॉसेस के फ्लेवर्स चले जाएं और ये थोड़ी सी साइज़ में भी बढ़ जाती हैं जब इनके अंदर सॉस जाती है। अब मैं लास्ट में यहाँ पर थोड़ा सा विनेगर ऐड कर रही हूँ। ये स्टेप ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप एज it is भी इसे खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। और हमारा मंचूरियन बिल्कुल रेडी है। बच्चों के लिए निकालने के बाद मैंने यहाँ पर थोड़ी सी ग्रीन चिली पेस्ट ऐड किया है क्योंकि मुझे स्पाइसी बहुत पसंद है। तो अब मैं इसे 1 मिनट तक और पकाऊंगी और फिर सर्व कर दूंगी। इसमें ग्रीन अनियन बहुत ही अच्छा लगता है। चाइनीज़ कुकिंग में आप नॉर्मल अनियन के बजाय अगर स्प्रिंग अनियन यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। कैप्सिकम भी ऐड कीजिए, बहुत अच्छी लगती हैं। सो गाइस, हमारा मंचूरियन सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। ओ my God, मुझे इसकी नरेशन करते करते ही बिल्कुल मन हो गया है इसे खाने का। I hope ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। मेक श्योर नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं, आप कौन सी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं। आने वाले टाइम पर मैं अपने चैनल पर बहुत सारी रेसिपीज़ पोस्ट करने वाली हूँ, तो मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन पर भी क्लिक करना ताकि आने वाले वीडियोज़ आप मिस नहीं कर पाओ। आप इस रेसिपी को ट्राई करना नहीं भूलिएगा। अगर आप ट्राई करते हैं तो इंस्टाग्राम पर टैग करना नहीं भूलिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप मेरी रेसिपी से कुछ बनाएंगे। सो गाइज़, मैं चलती हूँ अब और आपसे मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.